कभी देखा ऐसा बीस अजार लोग चौराय पे सरयाम गोली मार दी गई छेछे गोलिया दाग दी गई लाश पड़ी हुई है पड़ोस के राज्य गुजरात के भी लोगवा थे अमर सी भाई साब भी पड़ा रहे हैं गुजरा से उनका भी धन्यवाद लिजे स्री रतन जी देवासी पहली बार ये लाल पगड़ी वाला रिबारी राई का समाज इस राजस्तान की समाजिक और राजनितिक में इतियास बनाने के लिए जो आया है मैं आप सब का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और आप सब को बहुत बहुत अभी नंदन देता हूँ आपके समाज की इस समाज की परतियाएक मेरी मात्रशक्ती मेरी मा जिनोंने ये सुर्वी जर्म किये इस समाज से आज उन्हों अपने घर पे एक घर एक धानी के अंदर व्यक्तिनी रहा और उमर क्या है आए कि मैं कहां जा रहा हूं अभी बात चल रही थी कि मा कुम में क्या है हम मेले में जाते हैं कि अब पता होता है कि क्या होता है मेले में नहीं पता होता है कुम शब्द क्या है मुझे कहने कि आप लोगों को ज़रूरत नहीं और वो भी महाकुम ये समाज जो बरसोचत समाज एक शेक्षनिक और राजनितिक रूप से वंचित रहा और इस द्रस्टी पे इस स्षठी पे इस धर्ती पे ईश्वर ने जिन पश्वों को बेजा हमने हमारा करते वे निभाने में हम इतने पीछे चले गए कि आज उसके आगे होने के लिए जो मंधन के लिए खिटे हुए है वो ही महाकुम है उसी का नाम महाकुम है और उसी का महाकुम का संदेश है आज मेरे कहीं अधर्निये वरिजजन यहां बैठे है सारे मेरे नौजवान लोग माताओ बैनो मेरे अधर्निये बुज़ुर्ग हमारे पत्रकार मित्र सब लोग यहां बैठ के पूरे राजस्तान को यह नजारा बता रहे है साथियो माकुम क्यों बुलाया राजस्तान की समाजिक और राजनितिक जीवन में आपने प्रतेक पांच साल में देखा होगा के विबिन समाज जैपूर या जोदपूर में एकलत्रित होकर अपनी समाज की ताकत बताते है अपनी बात करते है अपनी चर्चा करते है और इस राजस्तान के समाजिक और राजनितिक जीवन में अपना संदेश पहुचाते है हम तो आज इखटे हुए सततर साल बाद और इखटे हुए तो कैसे हुए एकटे हुए तो ऐसे हो गए कि पूरे मुल्क के अंदर शाम तक इसकी चर्चा होने लग जाएगी कि हम एकटे हैसे हुए तीन दिन पहले हमने सोशल मीडिया पे इन हमारे युवा मित्रों ने ट्रेंड चलाया था और कितने मिनिट रहा पास साथ आठ मिनिट तक तो उस दिन रात को आठ बज़े बाद पूरे देश के अंदर हमारे मा कुम ने ट्रेंड किया और सर्वतम प्रतम ट्विटर पे हमारा आती है रबारी समाज का मा कुम राख आठ बज़े से लेकर आठ बज़े के दस के बीच में अब मैं आपको कुछ बाते साजा करना चाहता हूँ हम समाज के लोग या इकत्रित हुए शिक्षा के लिए सब अपने इसाब से मदद करते है सब लोग बच्चों को कई हद तक पढ़ा रहे है चात्रावास ही बन रहे है परिक्षा भी दे रहे है आगे कितनी मजबूती से करे इसकी योजना बननी चाहिए इसके बाद राजनिती की बात आई सब ने बात की राजनिती की MLMP की मैं आज कोई सरकारों ने क्या किया क्या नहीं किया उसमें नहीं जाऊंगा क्या करना है क्या स्थिति है क्यों है उसके बारे में मैं चर्चा करूँगा आज वर्ष दोजार तेईस है और ठीक बीस साल पहले वर्ष दोजार तीन में हम लोग यह जोद्पुर्ट में भी इकटे हुए थे हम सब का सपना था कि हमारा कोई ना कोई भाई राजस्तान से विदान सभा या लोग सभा का चुनाओ लड़े इस राजस्तान की बड़ी पंचायत में हमारा व्यक्ति पहुचना चाहिए यह सागर राइका जी हमारे बीच में बैटे है जैसे रगु भई आज परवेक्षक बनके आए दोजार में बीस साल पहले और राजस्तान की पंचायत में चुनाओ लड़ा मेंने और हमने हार नहीं मानी उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ बोर्ड का कटन हुआ बोबा जी अद्यक्ष बने पुना चुनाओ लड़े जीत के के मैं पहली बार जीत के गया पहली बार को बनाते नहीं थे मगर मुझे उस समय सरकार में सरकारी हूप मुख्य सचे तक बना के राज्य मंत्री का दर्जा दिया और आने वाली सरकार में भुपाजी को मंत्री बनाना पुआ चलता रहेगा सिलसिला ये जो गुजराद के हमारे भाई बैठे हमारे वरिश लोग बैठे सागर बैयो गुआ बैयो रंचोड बैयो रगू बैयो माउजी बैयो एक समयलन हुआ समाज का गुजराद के सारे नेता ही आए मुझे याद है उसमें वो विदान सबा में अभी जो उपाद एक से भवान भई भरवाड वो भी आये थी और उन्होंने का कि आप लोग चुनके जाओ सबसे पहले मैं सौगत करूँगा आप लोगों का 2008 में आपके दो परतिमिदी राजस्तान के विदान सबा में चुनके गए और राजस्तान के राजनितिक में पहली बार इतियास बना कि पचास साथ साल बाद में पहली बार कोई दो विदान सबा में चुनके जाके बैठे वाँ पर और उसके बाद में 2013 का चुनाव आया दो में से कितने रहे जो और से बो जानते हो राजनिति सब जानते हो एक आवाज आ रही है ना आपकी आवाज है मेरी नहीं है और 2013 के बाद 2018 का चुनाव आया ये पांच साल हुए कितने हैं जो और से बो और जो और से अरे नहीं आ रही आवाज जो और से मुह आठा दे बोलो मने दियानने पड़ तो हॉम लो ये जीरो कौन दोशी है वो क्यों आयो नहीं आप लोग दोशी नहीं हो जो भी नेतागीरी करते हैं नेता मेरे समेट वो सब दोशी है आप मेंसे कोई दोशी नहीं आप मेंसे दोशी होते तो चार सो भेड़ पालक मद्या परदेश में अपनी रेवर्ड रखके और ट्रेन एक दिन पहले आती है रोज वो ट्रेन है नहीं एक दिन पहले वो ट्रेन पकड़के जोधपूर अपने गाट के पैसे करके वो बेड़ पालक और वो पसुपालक आज यहां नहीं आते अगर आप लोग दोशी होते तो आप लोग दोशी होते तो आप लोग दोशी हम लोग है मैं भी हूँ साथ काम करने वाले विबिन नेता कारे करता वो लोग दोशी होंगे क्यों क्योंकि काम तो राजनीती में करना पड़ेगा ये जो दोजार आट से अठारा पे जीरो पे आगे हो और कड़वी बात तो कहनी पड़ेगी नहीं है मगर समाज को अगर राजनीतीक रूप पे स्तापित करना है अच्छी तरह से स्तापित करना है 36 कौम का प्यार आशिरवाद मौबत लेके आगे बढ़ना है तो हम सब को कड़वी बात करके अपने अंदर जाकना पड़ेगा और यह समाज जो आँख लगा के हमारे सामने यहां बैठी है हमारी हैसियत जो बनाई है लाखों लोगों को हम संबोदित कर रहे है उस हैसियत को आपको आधर के रूप में बावना के रूप में रखना पड़ेगा और पल-पल सोचना पड़ेगा कि जो हूँ मैं इनके लिए हूँ मैं इनके लिए सोचना पड़ेगा और इनके लिए मुझे काम करना पड़ेगा तब जाके राई निती में वापस आपका खाता खुलेगा नहीं तो उससे पहले खाता नहीं कुलेगा और रोज काम करने की बात है काली सोशिल मीडिया माते वीडियो नौके ने नेता जी आप बोलिया है या मंच में से मैं ये बोल रहा हूँ उससे नहीं बुरा बढ़ता है जिस तरीके से कई लोग सुबह से लेके रात तक काम करते सुबह जल्दी उठकर 200-300 किलोमेटर गुमते लोगों के बीच में जाते हैं 36 कोम के बीच जाते हैं आपको पता है कि हमारा नेता वहां मिलेगा रात को दो बज़े जाओंगा तो खकड़ाएगा तो भी मेरे लिए खड़ा हो जाएगा और ऐसा नेता जो नीडर है डरेगा नी, मेरे तकलीफ है तो मेरे लिए सास करके खड़ा रहेगा, ऐसा आपको बनना पड़ेगा जब नेता बनोगे और मैं हमेशा कहता हूं, मैंने रोज कहा है, कि नेता बनना और लोग आपको नेता माने उसमें बहुत बड़ा जमीन आस्मान का फरक है नेता कोई भी बन सकता है मगर नेता वो होता है जिसको उसके साथी और प्रजा माने कि ये हमारा नेता है वो ही नेता रहता है हमेशा आज आप इत्ती संक्या में आयो आज राजस्तान का हित्यास बनाए मैं जब जब राजनीती करता था तो बात करते थे लोग के जाती वादी नियता है रतन देवासी रबारियोन वगड़ाया कहे के नहीं कहता कहते था यह समाज के लाओ उसका दो कारण है आप सुनना मैं आज भी कहके जा रहा हूँ कभी अपने शब्दों से पीछे नहीं अड़ता नफा नुकसान नहीं देखता और नफा नुकसान देखा होता तो चुनाओ भी जीता मगर मन से समाज की और सबकी बात की है इसलिए शडियंतरों का भी शिकार हुआ हूँ पर आपके प्यार महबत ने मुझे जिन्दा रखा है और ये जिन्दे की आप लोगों के नाम है आप लोगों के नाम हो क्या होता है चुनाओ क्या होता है जिस व्यक्ति के पास में इस समाज की इत्ती बड़ी ताकत आशिरवाद प्यार महबत होता है वो मरने के बाद में भी यादों में रहता है आपके उपर सौचुनाव निचावर हो जाएंगे मगर आपकी हित की बात करना नहीं छोडेंगे आपके संग्याश की बात करना नहीं छोडेंगे और बिल्क सही है सही है मैं वही कह रहा हूँ और जो लोग यहां बैठे अभी वारदात हुई सुनना अब लो भाई लक्षमन देवाशी की हत्याकान्ट हो गया और उस साथ अगस्त के बाद यह जद्दीज जी खड़े खानू जी है गनेज जी है कहीं लोग बैठे मंच पे खड़े मैंने उनको कहा था कि आप जो उमीद कर रहे हो उससे तीन गुना जदा भीड आएगी हम हर गाव में घुमे मुझे जो मैसुस हुआ है मेरे 26 साल के कई नेता भी बोले जिनको संग्यान में नीथा अलग बाता है किसी ने बात की समझदार व्यक्तियों ने बात को ढाकी होगी मैं ढाक नहीं सकता क्योंकि मेरा जज़्मा वो रहा है पार उसी में खुद को नुक्सान किया है मगर प्रवच्चन देगे ग्यान अधिक्तरों ने दिया हमारे मेमानों को छोड़ कर इस पे बोला कोई इस पे बोला जिस दिन मैं बोला था मुझे आज तक सेक्ड़ों लोगों ने कहा सरी तक खुला मत बोलो आपकी जान को भी खत्रा हो सकता है मैंने पहले कहा था यह जीवन इस समाज और 36 कौम के नाम है जो होगा उसका सामना करूंगा मेदा छोड़ कर मैं नहीं जा सकता क्या होता है अरे यह जीवन आपने दिया है तो मौत भी आपके नाम हो जाएगी मकर इतियस गषा रहेगा और यह समाज प्रकती करता जाएगा गताल नुवाजि गताल क्यू डरते हो बाई क्यू डर रहे हो किस्छे डर रहे हो صحी बात करनी है तो मैं तो नहीं डरा यह गोओ भईे वहां थे हैं यह बैटे हैं सामने मैंने पहले का रंचोड भाई गुवा भाई सागर भाई सब बैटे हमारे आईकॉन है हमारे आदर्शे हमने बच्पन से इनको देखा है दूसरे दिन गुवा भाई का फोन आया मेरे पास मावजी भाई और मैंने कि दूँ कि तू संबालना ध्यान रखना काम जैसा होगा होगा उसको मजबूती से करना मगर अपन सब का ध्यान रखना मैंने का साब ध्यान रखने वाली मेरी नियत और मेरी भावना होगी नियत और भावना सही होगी तो बादूर भी मैदान में जंग लड़के आएगा तो या तो सरकलम होता है या फते है करके वापस आता है वो भागता नहीं है वो मैदान से नहीं भागता है वो उस मैदान में रहता है मैंने उस दिन का और ये बाद इसलिए कह रहा हूँ मेरे समस्थ पत्रकार मित्र यहां है आज सुबह भी कई पत्रकार मित्र आए थे जिन्नों ने इंट्रुवी लिया और चला भी ट्यूव पर मैंने उनको भी कहा था आज भी मैं कह रहा हूँ कोई भी व्यक्ति जो अपराद करता है वो किसी समाज का नहीं होता है अपराद करने वाले व्यक्ति को समाज से नहीं जोड़ना चाहिए वो केवल अपरादी है उसकी मानसिक्ता ऐसी होती है कि वो अपराद करता है उसके बीच में दो-चार जने ऐसे होते जो समाजों में खाया पड़ते है हमारे किसी भी, मेरे साथ में विश्णोई समाज के कई भाई है बहुत आदर्श है, मेरे लिए मैनत करते है ये रगु भई परसो आये थे मीटिंग करने के लिए इनके पास में परमूग 50 लोग आए मेरे समर्थन में बात करने के लिए और सारे लोग थे, हमने का समाज की बात छोड़ो, हमारा तो प्रेम है वो प्रेम रहेगा, कहीं भी तुरूटी होगी तो हम आगे आके मैनत करके समाजों का प्रेम नहीं चूटने देंगे मगर जो हत्यारा है, वो एक भी निभक्स पाएगा उसके लिए जो कीमत चुकानी है, वो चुकाएंगे और वापट चले जाएंगे और किसके बात करते हैं, पत्रकार में तरह यहाँ है राजस्तान में, समाजी जीवन में कई तनाव होते हैं, कई गटनाए होती हैं, लूट होते हैं, मडर होते हैं हमने नहीं देखा क्या होता है, क्या हन्गा होता है, आग जनी होती है, तोड़ फोड होता है, मार पीट होती है मैं गया जैपूर मुझे कई सीनियर पुलीस अधिकारियों ने का कि आप रबारी समाई धन्यवाद के पातरो 20,000 लोग लाज़ पे बैठे रहे मगर एक व्यक्ती ने ना तो नौकरी मांगी ना पैसा मांगा ना कोई काम मांगा ना हला किया ना किसी संपती को कभी देखा ऐसा 20,000 लोग चौरह पे सर्याम गोली मार दी गई 6-6 गोलिया दाग दी गई लाज़ पड़ी हुई है पड़ोस के राज्य गुजरात के भी लोग वाँ थे और किसी प्रकार का नमानी हुआ इमान से कह रहा हूँ जो भी मेरे साथी नेता है जो भी हो बैटके आए उनका धन्यवाद आप श्रदान जिली देखे आए वगर सही बात को वाँ प्रशाशन को मिलकर और कैमरे पे आके बोलने की आपको रखना पड़ेगा केवल सिरफ बोलके वाट्सअप पे लिखने से कोई काम नहीं होगा ये परजाँ आपने साथ है नेताओं को भी देख रही है हमको हमारा दाइत वगर नर्वान करना पड़ेगा वोट आते जाते हैं चुनाओ समिकरन और तकदीर से जीते जाते मगर जिस माकुम की सौगन लेके आप जा रहे हो जो 77 साल बाद आजा आप इकटे हुए हो वो इसलिए इकटे हुए हो कि हम लोग इनकी आगे वानी कर रहे और ये कैसे आगे बड़े है उसकी बात कर रहे अगर उसमें नियत में कोई भी खोट आएगी तो आज से प्रतिक्या है कि जो भी व्यक्ति जो समाज का काम कर रहा है आगे वाने जो नेता है जो कोई भी व्यक्ति है अगर उसके एक परसेंट भी समाज के काम में और आगे आने में खोट आजाएगी तो बगवान जतिस और और मादे उसको देखेगा और ये समाज उसको अंतर देखेगा अब कह रहे हैं पहले कह रहे हैं मेहनत कैसे हुई क्या किया हम में से हम में से कई लोग तो आके बोले हैं आज आज भासन दिया है पर उस व्यक्ति को भी याद करो जो इस गुजराद के बॉर्डर से हाडोती से नागो और बिकाने शेकावटी से मेवाड से और पाकिस्तान के पास रंड से हजारो हजारो लोग गाडियों में बसों में अपने घर का खर्चा डाल के आए अरे नमन है ऐसे लोगों को आपने जनम दिया मैं तो खुद गौरा में तो गया कि आज ये समाज में हम लोगों ने जनम हुआ है आप सबको बहुत साथ उबाद और बहुत धन्यवाद आप लोगों